आगे, वो कलीसिया की उन्नति के लिए होता है। लेकिन एक खास बात, एक खास बात देखिए, जो वचन हमको बार बार बता रहा है और हम पढ़ें इसको, यशायाह आठ और उसके उन्नीस और बीस बीस वचन में। यशायाह आठ और उन्नीस से बीस वचन, यहाँ लिखा है, जब लोग तुमसे कहें कि ओझाओं और टोनों के पास जाकर पूछो, टोना, तंत्र मंत्र, जादू टोने की बात, जो गुनगुनाते और फुसफुसाते हैं, तब तुम ये कहना कि क्या प्रजा को अपने परमेश्वर के ही पास जाकर ना पूछना चाहिए? क्या जीवितों के लिए मुर्दों से पूछना चाहिए? व्यवस्था और चितौनी ही की चर्चा किया करो। यदि वे लोग इस वचनों के अनुसार ना बोलें तो निश्चय उनके लिए पौ ना फटेगी। बिल्कुल स्पष्ट, खड़ा वचन, खरा वचन, साफ साफ बता रहा है, इससे ज्यादा साफ क्या बताएगा कि आप उनसे जाके करो, मैं जीवितों के लिए जो है वो मुर्दा से लोगों से पूछूं, क्योंकि आप सब जानते हैं इन बातों के लिए बाइबल बिल्कुल मना करता है। जो अपना भविष्य जानने या अपना छुटकारा पाने इनके पास जाते हैं, ओझाओं के पास या टोना करने वालों के पास, तो तुम कहना प्रजा को अपने परमेश्वर के पास ही जाके नहीं पूछना चाहिए, जिसके साथ जीवित परमेश्वर हमेशा है, जो कह रहा है मैं तेरे साथ हूँ, मत डर, मैं तेरा दाहिना हाथ पकड़ के चलने वाला हूँ, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मैं त्यागूंगा नहीं, जैसे माता संभालती है वैसे संभालने वाला, हमारे हर दिन उसकी पुस्तक में लिखे हैं, सब कुछ जानने वाला प्रिय पिता परमेश्वर जिसके साथ है, जो ना ऊँघता है ना सोता है, रक्षा करता है हमारी, उसके पास जाना है या इनके पास जाना है? जो मुर्दों से पूछने की बात क्यों कही है? क्योंकि ये शैतानी शक्तियों से, दुष्ट आत्माओं की सहायता से आपको सब कुछ बताते हैं और उपाय निकालते हैं, जो वचन के अनुसार, बाइबल के अनुसार घृणित घृणित पाप है। वो प्रभु की अगुवाई नहीं है, ना ही आपको उससे छुटकारा होता, उसमें हम फंसते चले जाते हैं, फंसते चले जाते हैं। तो वचन हमें इन सब बातों से सावधान कर रहा है। और सबसे अहम बात यही है कि हर कुछ चीज चेक हमें वचन से करनी है। वचन हमारा वो संविधान है। भले ही आज दुनिया में सब कुछ चलता है, सब कुछ चलता है, लेकिन जब वचन में उसको पाप कहा है, वो पाप ही रहेगा। उसको हम एडिट नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते, मिटा नहीं सकते, दोबारा नहीं लिख सकते। वो वचन आत्मा की प्रेरणा से लिखा हुआ वचन है। आप और मैं कैसे उसमें आगे घटा बढ़ा सकते हैं कि आज ये शामिल है, वो शामिल नहीं है, तो इसको मिटा दूं, इसको ऐसे कर लूं, वो कर लूं। मोल्ड नहीं कर सकते हम उसको। तो वो बात चाहे वो कोई भी क्यों ना कह रहा, कोई भी क्यों ना कह रहा हो, अगर वो वचन के अनुसार नहीं है, वचन के अनुसार उसमें मना की गई है, वचन के अनुसार वो पूरी तरह घृणित पाप है, तो वचन की ही बात सत्य रहेगी, क्योंकि उसको हम बदल नहीं सकते। तो आज हम अपने आप को जांच लें और इसके बाद आने।